की मैं शरण तिहारी। लाज रखियो माँ इस दुखिया दी मैं शरण तिहारी।
pandit dhirendra shastri से मिलने भोजपुरी की अभिनेत्री अक्षरा सिंह पहुंचती हैं और वो उनको भजन सुनाती हैं। dhirendra shastri भी मजे में भजन सुन रहे थे। उसी वक्त एक वीडियो सोशल मीडिया पर डाली जाती है जिसमें अक्षरा सिंह pandit dhirendra shastri को भजन सुनाते हैं, लेकिन उसके ठीक पीछे अगर आप देखेंगे तो आपको RJD की मोकामा से विधायक और अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी नजर आ जाएंगी। जी हाँ, RJD विधायक मोकामा से जो कि अभी जीत कर आई हैं, अनंत सिंह की पत्नी नीलम देवी भी dhirendra shastri से मिलने गई हैं। और वहां पर कौन-कौन से लोग हैं ये भी हम आपको बता देते हैं। अक्षरा सिंह जो है वो अपने पिता और माता के साथ वहां पहुंचती हैं और उसके ठीक बगल में अगर आप पीछे देखेंगे तो नीलम देवी, और उसके ठीक अगर बगल में अगर dhirendra shastri के बगल में देखेंगे तो भाजपा कोटे से मंत्री अश्विनी चौबे भी वहां पर मौजूद हैं। लेकिन सवाल अब ये उठता है कि जो राजद लगातार dhirendra shastri का विरोध कर रहा है, उसी dhirendra shastri से मिलने राजद की विधायक नीलम देवी पहुंच गई हैं। अनंत सिंह की पत्नी और मोकामा से विधायक नीलम देवी उस कार्यक्रम में पहुंची है जहां पर बाबा वीआईपी अर्जी लगाते हैं। वहां पर जाकर वो अपनी फरियाद सुना रही हैं। और ये वीडियो जैसे ही सोशल मीडिया पर आया तो हमने इस वीडियो को देखा तो हमें नज़र ये आया कि RJD की विधायक इसमें बैठी हुई है। और अक्षरा सिंह के पीछे अगर आप देखेंगे तस्वीर तो देखिए किस तरीके से नीलम देवी पीछे बैठकर ये सोच रही हैं कि मेरी बारी कब आएगी, मैं अपनी फरियाद कब सुनाऊंगी। RJD से विधायक हैं नीलम देवी और जहां एक तरफ Tejashwi Yadav हो, लालू प्रसाद यादव हो, Tej Pratap Yadav हो या पूरी RJD dhirendra shastri का विरोध कर रही है, वहीं दूसरी तरफ नीलम देवी dhirendra shastri से मिलने पहुंची हैं, अपनी अर्जी लगाने पहुंची हैं। और अब सबसे बड़ी बात कि उनकी dhirendra shastri से क्या बात हुई है, क्या अनंत सिंह को लेकर बात हुई कि मेरे पति को फंसाया गया, मेरे पति जेल में है, उनको कैसे बाहर निकाला जाए, क्या किया जा सकता है, क्या ये पूछने नीलम देवी dhirendra shastri के पास गई हुई थी? क्योंकि उन्होंने तो ये तस्वीर सोशल मीडिया पर नहीं डाला है, लेकिन अक्षरा सिंह जो dhirendra shastri से मिलने गई थी, वो वीडियो जब हमारे पास आता है तो उसमें नज़र ये आता है कि RJD की विधायक भी वहां मौजूद रहती हैं और अक्षरा सिंह के पीछे बैठकर ये सोच रही होती हैं कि मेरी बारी कब आएगी, मैं अपनी फरियाद dhirendra shastri को कब सुनाऊंगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.